आज हम बिहार बोट का क्लास एट का समाज़ी विज्यान के पेपर लेके आ चुके हैं जैसा कि आपका एक दम छमाही परिछा का एक दम इसी पैटरन पर आपका कोशन रहेगा तो यह पुरा कोशन आप देख लिजेगा इसमें से बहुत कोशन लरेगा आपका ठीक और यह करनेंगे कहाएं चर्ण को सब्सक्राइब कर दिया है ठीक तो चली को सब्सक्राइब जरू कर देजएगा तिक स्लिक रूरों है सही विकल्प के सामने सही का चिन अंकित करना है पहला कोशन है कानून के द्वारा सती प्रथा का अंत कब हुआ तो यह आपका कब हुआ था टारसो उन्तिस में यानि का अप्शन नमबर फोर हो जाएगा ठीक चले दूसा नमर कोशन है राज्य सभा में कितने सदस्य मनोनित किये जाते हैं तो राज्य सभा में टोटल बारा सदस्य मनोनित किये जाते हैं तो इसका सही अंसर क्या हो जाएगा ठीक चले कोशन नमबर तीन देखते हैं कोशन नमबर तीन है ओल इंडिया ट्रेड यूनियन कॉंग्रेस जिसको एटक क कब हुआ तो इसका अस्थापना जो हुआ था तीन का क्या हो जाएगा इसका उने सो बीस हो जाएगा यानि कि अप्शन नमबर हो जाएगा ठीक चली मिलान करने वाला सेकंड को सन आएगा तो यह इसी परकार से आपका रहेगा तो आप टोटल बना देजेगा ठीक तो सभी को सन याद कर लिजेगा पहले वाला भी अभी वाला भी यह आपका टोटल आठ मार्क्स का है ठीक चली मिलान करना है मुह पानी मुह पानी जो है कहां क्या हो जाएगा तो मुह पानी हो जाएगा कोईला कोईलाक हो जाएगा मुह पानी क्या है तो कोईला है ठीक ऑप् ठीक अग्ला है ताता पानी ताता पानी क्या हो जाएगा तो सोरtxा है ठीक चलिए कोसन नमबर 3 कैसे से रखान यह कि रहेगा तो तीन के होजएगा अलवर्दी ऑफिया है यहाँ अगला है लोगसभा के लिए एंग्लो इंडियान समुदाए के सदर से संख्या मनुनुनित किये जाते ही दो bada अधिशम में दो मनने नित्किया किया जाते हैं इतना इस्वी में बिधुहा बिवा के कानून पारील किया था तो कब जो है बिधुहा विवा के जो कर सकती है कब पारीत हुआ था है और यहां पे लिग ढिए जाएगा निक्षान देना होगा ठीक, question number पहला है, अब इश्वास परस्ताव के से क्या समझते हैं, तो उतर हो जाएगा, अब इश्वास परस्ताव मंत्री परिशद पर नियंतरन करने का एक मजबूत तरीका है, यदि संसद को यह लगता है कि मंत्री परिशद सही धंग से काम नहीं कर रही है, तो संसद में अब इश्वास परस्ताव पेस किया जा सकता है, ठीक, दूसरा question रहेगा, भारतिय संसद के तीन अंग है, कौन कौन, तो भारतिय संसद के तीन अंग है, राष्ट पती, लोग सभा, राज्य सभा, ठीक, question number 3 है, उत्योग से क्या समझते हैं, उत्योग से आप क्य वस्तूओं के उत्पाधन खनीजों के निशकरसन तथा सेवाओं की विवस्ता से जुरा होता है, चौथा question है, विलयनीति का क्या मतलब होता है, विलयनीति का क्या मतलब होता है, चाहिए, तो इसका answer देखते हैं, सीधे युद्धों के अलाबा, भारतिय स्राजियों को अपने नियंतरन में लेने के लिए कमपनी के अन्य बहाने भी ढूंडने शुरू किये विलय नीती भी ऐसा ही एक बहाना था इस नीती के अंतरगत अगर किसी सासक की मृत्यू ही मृत्यू हो जाती है उसका अपना कोई पुत्र नहीं होता है तो उसके राज की कमपनी अपने नियंत्रन में ले लेती थी कुशन नमर पांच है भारत में पहली रेलगारी कब और कहां चली तो भारत में पहली रेलगारी 16 अगस्त 1853 को मुंबई से थाने के करीब 34 किलोमेटर में चली थी चली थी यह आप जयक्ति में भी पूछ सकता है कि कब चला था तो 16 अपरेल 1853 में 16 अपरेल और कहां से कहां तक तो मुंबई से थाने कितने किलोमीटर सकते पूछ सकता है चलिए पांच नमर कोशन है जो कि आपका दस मार्ग का रहने आवला है ठीक किसी एक प्रशन के उत्तर देना रहेगा पहला प्रशन है परिवहन के कौन कौन से साधन है तो परिवहन के सरक मार्ग सरक से जा सकते हैं मार्ग हवाई मार्ग एक और होता है क्या जल मार्ग ठीक जल से भी हम कहीं पर आवगमन कर सकते हैं कुशन नमर अगला है जन जाती पर द्रोह में महिलाओं की भूमी का अका वर्णन किजिए ठीक तो यहां पर देख लिजिए थोड़ा सब बढ़ा है कि दूसरा का इंसर यहा बाट कर दिएगा ठीक जल्दी जल्दी प्रस्टों को दिखा देते हैं एंसर को दिखा दिए जली अगला प्रस्ट है आपके सामने उसी का इंसर यह रहा चलिए अगला कुशन है आपका उपर यहां तक अंसर है उसका बड़ा था अगला कुशन है तीसरा कुशन समाजिक निया से आप क्या समतिक केवल एक ही प्रसन का उतर देना है येकिन आपको याद टोटल करना है कौन प्रसन आपका एक्जाम में आ जाएगा कोई जरूरी नह लिएगा ठीक चलि विहार की क्रिसी की या विशेष्थाइन है तो बहार की क्रिशी क्या विशेष्थाय है मांसून परनेर्भर होने के कारण फसलों के उत्पाद में अनिस्चित्ता बनी रहती है यह सभी देख ली जर याद कर ली जेगा फिक इतना वीडियो देख लिएगा ये वीडियो और तीन वीडियो और समाझी विग्यान का जो चयानल का प्लेजित हम्यश सुम्यार में थे जेगा टोटल वीडियो हुन प्लेजी सम्यार का ढू apocalypseि को निदे गा लेकिन आपको होज लिजेगा जो भी वीडियो तोट रहेगा समाजी वियंद कर देख लीजिए आपका किलियर हो जाएगा ठीक चैनल सब्सक्राइब जरूब कर जाएगा वीडियो पुछनाद कर देजीगा और एक आप कहां से हैं कमेंट आपको जरूब कर जेगा अपना जीला के नाम जरूब कमेंट में लिख देजेगा धन्यवाद